प्रेगनेंसी के एक इंपॉर्टेंट लक्षणों में से एक लक्षण ये होता है कि महिलाओं को उल्टियाँ आना शुरू होती हैं। बॉलीवुड में, टीवी सीरियल में आपने हर जगह ये देखा होगा कि जब लड़कियों को, महिलाओं को अगर उल्टियाँ आती हैं तो लोग बधाइयाँ देने शुरू कर देते हैं या तो फिर बहुत ही ज़्यादा डांटना फटकारना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उनको पता चल जाता है कि लड़की अब प्रेग्नेंट हो गई है, यानी कि प्रेगनेंसी का जो पहला लक्षण होता है वो कहीं ना कहीं आपकी उल्टियों से रिलेटेड है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कशन करेंगे कि प्रेगनेंसी में आपको कब उल्टियाँ आती हैं, अगर उल्टियाँ बहुत ज़्यादा हो, हद से ज़्यादा हो तो कब आपको डॉक्टर से मिलने की आवश्यकता है, और अगर आपको बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही हैं तो किस तरह से आप अपने डाइट में क्या-क्या चेंजेस करेंगे जिससे कि आपको खाने की इच्छा जगेगी, सब के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कशन किया है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि प्रेगनेंसी कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, एक बहुत बड़ी चीज़ है और ये आपके शरीर में बहुत सारे बदलाव के साथ ही साथ आपके मेंटल बदलाव, आपके हाव भाव और इनफैक्ट आपके हार्मोन में इतने ज़्यादा चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से आपके शारीरिक रूप से भी बदलाव आपको दिखाई देते हैं। आप जैसे कि very early signs of pregnancy की बात की जाए तो बहुत सारे ऐसे सिम्टम होते हैं जो कि आपकी प्रेगनेंसी को डिनोट करते हैं, लेकिन उनमें से एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी होती है कि अगर आपको कहीं ना कहीं एकदम आपका पीरियड जस्ट मिस हुआ है या मिस होने के बाद, जनरल केसेस में मिस होने के बाद ही आपको उल्टी या मितली आती है, लेकिन ऐसा कोई भी सटीक प्रमाण नहीं मिला है कि आपको पीरियड मिस होने के पहले ही उल्टी आ जाए। बेसिकली महिलाओं को छः से आठ हफ्ते के बाद ही उनको वॉमिटिंग आना स्टार्ट होती है। बहुत सारी महिलाओं को अगर लेट से अगर स्टार्ट होती है तो दस हफ्ते के बाद से बाद उनको उल्टी आना शुरू हो जाती हैं। और आप यकीन नहीं करिएगा, ये इतना सटीक लक्षण है कि करीब 80 टू 90 परसेंट महिलाएं मॉर्निंग सिकनेस को एक्सपीरियंस ज़रूर करती हैं। मॉर्निंग सिकनेस का ये मतलब बिल्कुल नहीं होता है कि महिलाओं को सिर्फ और सिर्फ एकदम सुबह सुबह ही उल्टियाँ होंगी। उल्टियाँ या तो आपको शाम में भी हो सकती हैं, रात में भी हो सकती हैं। यानी कि आपको जब जी मचलता है, मितली आती है, आपको एक कै करने की आपको इच्छाएं करती हैं, आपको उल्टी पूरी तरह से हो नहीं रही है लेकिन बस इच्छाएं बनी रह रही हैं, वो भी आपके प्रेगनेंसी के लक्षणों में से एक होता है। तो ये होता किन वजहों से है? तो सबसे इंपॉर्टेंट जो रीज़न होता है इसके लिए वो होता है आपके बीटा एचसीजी का हार्मोन। बीटा एचसीजी का जो हार्मोन होता है वो आपकी प्रेगनेंसी के हार्मोन को कहा जाता है कि जो प्रेगनेंसी का हार्मोन है वो बीटा एचसीजी है, क्योंकि उसका डिटेक्शन आपको यूरिन में भी होता है। तभी आप अगर यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट किट का इस्तेमाल करती हैं तो वहाँ पर आपको डबल लाइन दिखाई देती है। यानी कि बेसिकली जो आपका बीटा एचसीजी है वही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। जो आपके हार्मोन होते हैं वो आपको अर्ज करते हैं कि आपको मितली आती है या आपको जी मचलता है, या कई बार क्या होता है कि कुछ फूड एवर्जन भी हो जाते हैं, किसी पर्टिकुलर चीज़ को खाने की इच्छा बिल्कुल मर जाती है, कोई चीज़ बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, या कोई एक पर्टिकुलर चीज़ आपको अचानक से बहुत ज़्यादा पसंद आने लगती है। इन दोनों ही केसेस में या तो फिर बहुत ज़्यादा अगर आपकी बहुत ज़्यादा मॉर्निंग सिकनेस हो रही है, आपको थकावट हो रही है, यानी कि कहीं ना कहीं बीटा एचसीजी का जो निर्माण है काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है।
स्टार्टिंग में इसका निर्माण इतना ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे आप डे बाय डे जैसे जैसे आपका गर्भ बढ़ता है वैसे वैसे आपके बीटा एचसीजी का भी लेवल बढ़ता है और आपके जो उल्टियाँ आने की जो अर्जेस हैं वो भी आपकी आगे सामने नज़र ज़रूर आती हैं। क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को तीसरे चौथे हफ्ते में पता नहीं चलेगा क्योंकि उस टाइम पे प्रेगनेंसी का डिटेक्शन ही नहीं होता है। लेकिन पाँचवें छठे हफ्ते के बाद से जब आपका डिटेक्शन स्टार्ट होता है, आपको हल्की हल्की मॉर्निंग या इवनिंग सिकनेस लगी रहती है। आपको उल्टी आने की जो समस्या होती है वो कई बार आपके जो फूड पाइप के भी एसिड जो रिफ्लेक्स होता है उसकी वजह से भी होती है। महिलाओं के जब बीटा एचसीजी का हार्मोन तेज़ी से बढ़ता है तो उनको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है। जब इंडाइजेशन होती है, खाना अच्छी तरह से पचता नहीं है, तो ये जो हार्ट बर्न होने की समस्या है ये भी बनी रहती है। और जब अगर हम फूड को खाते हैं तो फूड हमारे माउथ से लेके फूड पाइप तक अंदर जाता है, तो ये फूड पाइप में जो एसिड्स जो बन रहे हैं या कुछ ऐसे वाल्व होते हैं, जब आपको जब वो खाना एंटर कर देते हैं तो ये वाल्व बंद हो जाता है, यानी कि एक ढक्कन जैसी चीज़ होती है जो कि बंद हो जाती है, जो कि खाने के ऊपर आने नहीं देती है। लेकिन जब एसिड का रिफ्लेक्सेस हो रहा होता है, आपको इंडाइजेशन हो रही होती है आपके प्रेगनेंसी की वजह से, तो ये वाल्व कई बार ये ओपन हो जाते हैं और आपको कई बार उल्टी आने की इच्छाएं करती है। थर्ड इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होता है कि आपके यूट्रस का बढ़ रहा जो द, जो स्पेस है, मान लीजिए कि आपके रिप्रोडक्टिव अंगों में यूट्रस का जो स्पेस बढ़ रहा होता है और आपको बार बार फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है, जिसकी वजह से आपका यूरिनरी ब्लैडर भी भर रहा होता है, यानी कि बार बार जब आपको यूरिन जाने की इच्छा करती है तो ब्लैडर भी आपका फुल हो रहा है, साथ ही साथ स्टमक पे आपके इतने दबाव पड़ रहे हैं जिसके वजह से भी कई बार आपको उल्टी आने आने की समस्या हो जाती है। कई बार क्या होता है कि जब अगर हम हल्का हल्का अगर आपका पेट खाली होता है तो ये जो मितली है ये आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस होती है। इसलिए कोशिश ये करना चाहिए कि अगर आपको बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही हैं जिससे कि कुछ भी खाया पिया नहीं जा रहा है तो आप छोटे छोटे मील को प्रेफर ज़रूर करें। कई बार क्या होता है कि बहुत सारी महिलाएं किसी की चीज़ को बहुत ही पर्टिकुलर उनको चीज़ खाने की बहुत इच्छाएं करती है तो वो ओवर ईट करती हैं, और जब वो ओवर ईट करती हैं, किसी फूड को ज़्यादा खाती हैं, तो आपकी उल्टी आने की समस्या ज़्यादा होती है। तो आपको क्या करना है कि तीन बड़े बड़े मील्स ना लेके आपको छः से सात बार आपको छोटे छोटे मील्स ज़रूर लेने चाहिए। उससे होता क्या है कि आपको टेंडेंसी जो आपकी मतलब उल्टी आने की होती है ये कम हो जाती है। दूसरी चीज़ है कि अगर आप वाटर का इंटेक को अच्छा रखते हैं तो पानी की मात्रा अगर आपकी अच्छी रहती है तो आपके जो बॉवेल मूवमेंट होते हैं वो क्लियर होते हैं, अच्छी तरह से खाने का डाइजेशन होता है पानी की वजह से, तो कई बार आपको उल्टियाँ आने की समस्या नहीं होती है। और बहुत सारे लोग ये कंप्लेन करेंगे कि उल्टियाँ हमें पानी पीने की वजह से होती है, तो आप पहले मेक श्योर करिए कि आपका पेट पूरी तरह से अगर खाली है और खाली पेट पे अगर आप पानी पीजिएगा प्रेगनेंसी के टाइम पे स्पेशली, तो आपको झट से उल्टियाँ आ सकती हैं। लेकिन मेक श्योर करिए कि आप हल्की फुल्की स्नैक ले लीजिए, जो हेल्दी स्नैकिंग अगर आप कर सकते हैं, जैसे कि ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हैं या हल्के जो भुने चने होते हैं या मखाने होते हैं, आप इनका थोड़ा सा सेवन कर लीजिए, उसके बाद आप पानी पीजिए या दो खजूर खा के आप पानी पीजिए, तो आपको उल्टी के जो अर्जेस हैं वो नहीं आएंगे। अब जैसे बहुत सारी महिलाओं को क्या होता है कि शाम के वक्त भी उनको ऐसा लगता है कि बार बार उल्टियाँ आ रही हैं, तो ऐसे केस में आप जैसे छोटी छोटी हींग गोली होती हैं अपने घर पे बना लीजिए, बहुत ही बहुत ही अच्छे तरीके से आप बना सकते हैं, बिल्कुल नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ। तो हींग वगैरह अगर आप खाइएगा, हींग गोली खाइएगा, अनारदाना खाइएगा, तो उससे आपके बहुत ही आपको अच्छा भी लगता रहेगा, आपको एक कैंडी का एहसास भी होगा और आपको जो उल्टी आने की अर्जेस है वो कम होगी। क्योंकि इस ड्यूरेशन में जो महिला का जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है उसमें उनको उल्टियाँ आने की समस्या ज़्यादा होती हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं होती हैं जिनको सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में भी उल्टियाँ होती हैं, लेकिन बेसिकली आपका चौथे पाँचवें हफ्ते महीने तक आपका ख़त्म हो जाता है, उल्टी आने की समस्या कम हो जाती है। तो बेसिकली आपका ये जो पीरियड होता है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उस टाइम पे बच्चे का सारा अंग डेवलप हो रहा होता है। अगर मेन मेन अंगों की बात की जाए तो स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन बनता है, बच्चे के प्राइवेट पार्ट भी बनना स्टार्ट होते हैं, जो मेन हार्ट होता है, आईज होते हैं, सब जो इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं उनका निर्माण हो रहा होता है। तो उस टाइम पे जितना अच्छा न्यूट्रिशन आप रखिएगा उतना अच्छा बेबी का डेवलपमेंट होगा। तो खाने में बिल्कुल भी आपको कताही नहीं करनी है, आप अच्छी तरह से बैलेंस डाइट लीजिए। जितना अच्छा बैलेंस डाइट लीजिएगा, जंक फूड से दूर रहिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब हम बाहर की चीज़ें खाते हैं, तली भुनी चीज़ें खाते हैं, तो उससे होता क्या है कि हमारे एसिड रिफ्लेक्सेस ज़्यादा होते हैं और उल्टियाँ आने के अर्जेस ज़्यादा होते हैं। तो ऐसी मिस्टेक आपको नहीं करनी चाहिए। थोड़ा सा संयम बरतिए, अच्छे फूड खाइए, अच्छे फूड का चुनाव करिए जिससे आपको उल्टी आने के अर्जेस कम हो। अब क्या होता है कि डेंजर साइन भी इसमें होती है कि बहुत सारी महिलाओं को क्या होता है कि प्री एक्लेम्पसिया मतलब डेवलप हो जाता है उनके सेकंड या थर्ड ट्राइमेस्टर में। तो जब प्री एक्लेम्पसिया होता है, जहाँ पर महिलाओं को हाई बीपी की समस्या होती है, उनको बहुत ज़्यादा घबराहट भी होती है, साथ ही साथ उनके एसिड रिफ्लेक्सेस भी बढ़े होते हैं। जब उनको हार्टबर्न भी होता है तो उनको उल्टियाँ आने की समस्या ज़्यादा बनी रहती है। तो ये एक बहुत ही डेंजर साइन होता है और इस डेंजर साइन में आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि इस केस में क्या करना चाहिए डॉक्टर ही आपको बेस्ट सजेस्ट करेंगी। सेकंड डेंजर साइन क्या होती है कि पाँच से दस परसेंट महिलाओं को ऐसी समस्या आती है कि एसिड रिफ्लेक्सेस के साथ ही साथ उनको जब फ्रीक्वेंट यूरिनेशन आती है तो यूरिनेशन के साथ ही साथ कुछ प्रोटीन की भी मात्रा उनके यूरिन में दिखाई देती है, जिसकी जांच होनी ज़रूरी है, क्योंकि प्री एक्लेम्पसिया के टाइम पे इस तरह के डेंजर साइन आपको दिखाई देते हैं और इस तरह के डेंजर साइन अगर दिखाई देते हैं तो इमीडिएटली आपको डॉक्टर से ज़रूर विजिट करना चाहिए, सारी जांचें होनी चाहिए कि कुछ प्री एक्लेम्पसिया के लक्षण तो नहीं है, क्योंकि ये आपके प्रेगनेंसी के लिए अच्छा नहीं होता है। और इनफैक्ट मैं अगर इसकी बात करूं तो आपके डॉक्टर आपको पूरी निगरानी में रखते हैं, आपकी बीपी का कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो रहा है सबको मॉनिटर किया जाता है, क्योंकि at the time of delivery भी आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि जो लोग अगर इच्छुक हैं कि जिनकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं पॉसिबल है, या कई बार जो नॉर्मल डिलीवरी के जो लक्षण होते हैं नहीं मिल पाते हैं, या बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं जिसकी वजह से सी सेक्शन कराया जा सकता है, तो उनमें से प्री एक्लेम्पसिया एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। अगर प्री से आपको है तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। तो ऐसे केस में आपको डॉक्टर की निगरानी में कम्प्लीटली रहने की ज़रूरत है और जितने भी मन में क्वेरीज होते हैं, अगर आपको कुछ भी चीज़ अनयूजुअल लगती है तो अपने डॉक्टर से शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर आपको लगता है ये तो बिल्कुल मामूली सी चीज़ है लेकिन ये आपको परेशान कर रही है, तो कोई चीज़ अगर आपको परेशान कर रही है तो उसके बारे में भी खुल करके आप डॉक्टर से ज़रूर विजिट करें और उनसे सारी बातें ज़रूर शेयर करें। अब रही बात कि कई बार क्या होता है कि हमारे सी सेक्शन होने के भी रीज़न काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो सी सेक्शन किन किन वजहों से होता है उसके लिए सेपरेटली मैंने एक वीडियो बनाया है जिसकी लिंक मैं एंड स्क्रीन पर ड्रॉप करूंगी, आप उसको प्लीज़ देखना मत भूलिएगा ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी क्यों नहीं हो सकती है और सी सेक्शन की संभावनाएं क्यों बन रही है। तो सारी बातें क्लियर मैं उस वीडियो में करूंगी, तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.